हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों आप अपनी GK सब्जेक्ट की बुक ओपन कीजिए और आपकी GK में हम पढ़ रहे थे chapter number 13 The Great Mughals. काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये। जितने भी बड़े मुग़ल शासक हुए हैं उनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो आप भी ओपन कीजिए chapter number 13 The Great Mughals. Mughal जो लोग थे अफ़गानिस्तान से आए थे, उन्होंने भारत पर आक्रमण, आक्रमण किया, फिर यहाँ पर शासन किया। 300 सालों से भी ज़्यादा इन्होंने यहाँ पर शासन किया। उसके बाद ब्रिटिश लोग यहाँ आए, फिर उन्होंने शासन किया दो ढाई सौ साल, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे मुग़ल लोगों में बाबर ने यहाँ पर आक्रमण किया, फिर यहाँ शासन किया, फिर हुमायूं ने शासन किया, फिर अकबर ने शासन किया, फिर जहांगीर ने शासन किया। यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं, जहांगीर तक हम पढ़ चुके हैं। लास्ट वीडियो में हमने जहांगीर के बारे में पढ़ा और आज के वीडियो में हम नोट्स बनाएंगे जहांगीर के बारे में। जो कुछ हमने पढ़ा तो कुछ बातें हम अपनी नोटबुक में, GK की नोटबुक में लिखेंगे, जैसे कि हम इससे पहले भी लिख चुके हैं। आप यहाँ से आपने लिखना शुरू किया था, चैप्टर का नाम लिखा था, फिर आपने बाबर के बारे में लिखा, फिर आपने हुमायूं के बारे में लिखा, फिर आपने अकबर के बारे में लिखा। आपने यहाँ तक नोट्स बना लिए होंगे। आज आप नोट्स बनाएंगे जहांगीर के बारे में। जहांगीर के बारे में हम लास्ट वीडियो में पढ़ चुके हैं। जो ज़रूरी बातें हैं उनके बारे में जानने के लिए उसके हम यहाँ पर कुछ नोट्स बना रहे हैं। आपने अपनी बुक में, अपनी नोटबुक में आज की डेट और डे लिखेंगे। और इस प्रकार से हेडिंग लिखेंगे आप, जहांगीर। स्पेलिंग आप बुक से भी देख सकते हैं। उससे आगे साल लिखा हुआ है, कैसे? 1569, 1569। और इसमें ये इनके पैदाइश का साल है, जब ये पैदा हुए, जब इनका जन्म हुआ। जहांगीर कब बॉर्न हुए, कब पैदा हुए? 1560, सॉरी 1569 में जहांगीर पैदा हुए और 1627 में इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, ओके। अब देखिए आप जहांगीर के बारे में, ये आपने हेडिंग लिख दी, ऊपर लिखेंगे आप इस प्रकार से। अभी आप पहले समझ लीजिए, उसके बाद लिखना शुरू करेंगे। फिर नीचे से लिखेंगे जहांगीर कॉमा इस तरह से, कॉमा इस तरह से लिखेंगे आप, देखिए जैसे बना हुआ है आपकी बुक में इस तरह ऐसे, ठीक है। Also known as Salim, Jahangir also known as Salim, फिर कॉमा है, was the son of Akbar. Jahangir also known as Salim, यानी कि सलीम के नाम से भी जाना जा, जाने जाते थे Jahangir. Was the son of Akbar, वो अकबर के बेटे थे और उनकी माँ कौन थी? And Jodha Akbar, Jodha Bai, son of Akbar and Jodha Bai. Akbar और जोधाबाई के बेटे थे जहांगीर। जोधाबाई कौन थी? अकबर की वाइफ, जहांगीर की माँ। और जैसे अकबर आपको पता है कि मुस्लिम शासक थे, लेकिन जोधाबाई अकबर की जो वाइफ थी वो हिंदू थी, हिंदू राजपूत, ठीक है। तो जहांगीर मैंने आपको पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि जैसे कि आपको पता है कि करीना कपूर और सैफ अली खान, इनके बेटे का नाम भी इन्होंने जहांगीर रखा, क्योंकि उनके फादर सैफ अली खान है मुस्लिम और उनकी माँ जो करीना कपूर वो है हिंदू। तो उन दोनों की जब बेटा है वो है, उसका नाम उन्होंने जहांगीर रखा है। He became the fourth Mughal emperor. कौन? जहांगीर फोर्थ मुगल एम्परर बने वो, ठीक है। पहले बाबर, फिर हुमायूं, फिर अकबर और फिर Jahangir. After death, after Akbar in 1605, 1605 में जब अकबर की डेथ हो गई थी उसके बाद जहांगीर शासक बने, मुगल एम्परर बने।
He ruled until his death in 1627 और कब तक रूल किया, कब तक शासन किया उन्होंने? अनटिल his death जब तक उनकी मृत्यु नहीं हो गई। कब? 1627 1627 में उनकी डेथ हुई, तब तक वो उन्होंने शासन किया। Apart from his military campaign, उनके जो बड़े बड़े मिलिट्री कैंपेन चलते थे, बहुत बड़ी सेना थी उनकी, सेना को मेंटेन करते थे, सेना में भर्ती करते थे, युद्ध लड़ते थे। उसके अलावा Jahangir also gave importance, Jahangir ने जो है इम्पोर्टेंस दी, महत्व दिया किसको? टू आर्ट्स, कला को, और स्पेशली पेंटिंग, और ख़ास तौर पर पेंटिंग को उन्होंने इम्पोर्टेंस दी, यानी कि महत्व दिया। ठीक है, तो जहांगीर एक ऐसे शासक थे जो अकबर और जोधाबाई के बेटे थे। चौथे मुगल एम्पायर थे वो मुगल सल्तनत के। 1605 में वो शासक बने, उन्होंने मुगल एम्पायर संभाला 1627 तक। 1627 में उनकी मृत्यु हो गई थी, वो बीमार हो गए थे। तो उन्होंने अपनी जो उनकी फौज थी, उसके अलावा जो आर्ट है, जो पेंटिंग है, उसको भी उन्होंने, उस पर भी उन्होंने काम किया, उसको भी उन्होंने संभाला, उसको संरक्षित किया, उसको बढ़ाया। और जो ब्रिटेन है वहाँ पर एक म्यूज़ियम है, वहाँ पर 75 पेंटिंग्स है उस समय की, जहांगीर के समय की। ठीक है, तो इस प्रकार से आपने जहांगीर के बारे में पढ़ा और फिर आपने आज नोट्स बनाने हैं इसी तरह से जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है। साफ साफ हैंडराइटिंग में लिखिएगा और लिखने के बाद इसका रिवीजन कीजिएगा। ठीक है, ओके बच्चों।